हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रक्षा और आप देख रहे हैं Raksha ki Rasoi. आज आपकी रक्षा फिर से हाजिर है आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी namkeen chawal. तो यहाँ पर मैंने दो कप चावल लिए हैं। ये नॉर्मल चावल हैं जैसे हम लोग डेली बेसिस पर इस्तेमाल करते हैं, मैंने वही चावल लिए हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इन चावलों को कम से कम हम दो से तीन बार अच्छे से हल्के हल्के हाथों से रब करते हुए इनको वॉश कर लेंगे। चावलों को आपको कभी भी रगड़ करके नहीं धोना होता है, वरना चावल टूट जाते हैं। तो देख सकते हैं मैंने चावलों को धो लिया है। अब हम इनको 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे, इससे चावल जो है काफ़ी नरम बनता है। अब यहाँ पर अलग हमने बोल लिया है, इसमें हम डालेंगे डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर, साथ में हम डालेंगे डेढ़ छोटी चम्मच ही पाव भाजी मसाला। यहाँ पर मैं जो मसाला आपको बता रही हूँ ये आप ज़रूर डालिएगा, फिर देखिएगा आपके namkeen chawal कितने टेस्टी बनते हैं। तो सिर्फ डेढ़ चम्मच हमने पाव भाजी मसाला इसमें ऐड किया है, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, तो ये आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे बच्चों को खाना है इसलिए मैं कम ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हम इस स्टेज पर डाल देते हैं, आप चाहे तो बाद में भी डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद इसमें हम डालेंगे आठ दस हमने यहाँ पर करी पत्ता लिए हैं, तो ये सूखे हुए करी पत्ता हैं, तो मैं इनको क्रश करके मसाले में ही डाल देती हूँ। इससे करी पत्ता मसाले के साथ बहुत अच्छे से भुन जाते हैं, तो इनका जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया हमारे namkeen chawal में आता है। अगर आपके पास सूखी पत्तियाँ नहीं है तो आप इनको काट करके भी मसाले में मिला सकती हैं। अब मैं यहाँ पर डालूंगी तीन छोटी चम्मच दही। हम मसाले को पानी से नहीं घोलेंगे, हम दही से घोलेंगे। दही की वजह से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है नमकीन चावलों में। तो एक बारी आप इस तरह से मसाला बना करके देखिए जैसा मैं आपको बता रही हूँ, फिर देखिएगा आप कितने प्लेट भर भर के namkeen chawal खाएंगे, आपको बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो लीजिए मैंने मसाले को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक गाढ़ा सा पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हमने कुछ सब्जियाँ ली हैं, जैसे मैंने लिया है यहाँ पर आलू। आलूओं को मैंने गोल शेप में काटा है, आप अपने हिसाब से जैसा चाहे वैसा काट सकते हैं। हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, प्याज ली है, साथ में मैंने यहाँ पर ली है हरी वाली प्याज। हरी वाली प्याज मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से होती है। तो ये सर्दियों में स्पेशली बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाती है। अगर आपके पास हरी प्याज नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो मैंने ग्रीन वाला पोर्शन लिया है, जो पत्तियां होती है ना उनको बारीक बारीक काट लिया है। साथ में हमने यहाँ पर ली है मटर। सर्दियों में खूब मटर आती है तो ज़रूर डाला करें। और मैंने यहाँ पर लिया है फूल गोभी। हम लोग सर्दियों भर namkeen chawal में फूल गोभी ज़रूर डालते हैं, हमारे यहाँ बहुत इस तरह से पसंद किया जाता है। अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें एक बड़ा चम्मच भर करके तेल डालेंगे। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें आधा चम्मच भर करके जीरा डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज।
प्याज को भी हम तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें प्याज को सुनहरा होने तक अच्छे से भूनना है, लेकिन साथ में ही हम जो ग्रीन वाली प्याज थी, यानी कि हरी प्याज की जो पत्तियाँ थी, इनको भी हम डाल देते हैं। इनसे जो namkeen chawal का टेस्ट है एकदम डिफरेंट आएगा, बहुत ही कमाल का टेस्ट आता है। आप एक बार ज़रूर डाल करके देखिएगा। जब ये पत्तियाँ हमारे namkeen chawal में खाने में आती हैं ना तो बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने प्याज को हल्का सुनहरा होने तक अच्छे से भून लिया है। बस इससे ज़्यादा हमें इसको डार्क सुनहरा नहीं करना है। अब हमने जो मसाला दही के साथ घोल करके रखा हुआ था, इस मसाले को भी हम डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा, वरना प्याज बहुत ज़्यादा जल जाएगी। थोड़ा सा पानी डाल करके हमने क्लीन करते हुए इसमें डाल दिया है। अब मसाले को भी हम बढ़िया से भूनेंगे। तो आप मीडियम फ्लेम पर मसाले को भूनिएगा, इससे बहुत अच्छे से मसाला भुनता है और बढ़िया से खुशबू भी आने लगती है। तो मसाले को हम जब तक भून लेते हैं जब तक कि इसे बढ़िया खुशबू नहीं आने लगती और इसका जो कलर है वो चेंज नहीं हो जाता। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी आपको दही का कलर नज़र नहीं आ रहा होगा। भूनते समय ही करी पत्ता दही बहुत अच्छे से भुन जाते हैं, इससे इनका जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया निखर के आता है। तो चलिए मसाले को हम हल्का सा भून लेते हैं। मसाला भुन चुका है, अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी बढ़िया से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो भी सब्जियां काट के रखी हुई थी सभी सब्जियों को हम इसी स्टेज पर डाल देंगे, जैसे आलू, मटर और गोभी। और सब्जियों को अब हम कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक मसाले के साथ मिक्स करते हुए भूनेंगे। तो पहले हम सब्जियों को ही अच्छे से भून लेते हैं। इससे जो टमाटर हैं हल्के से मैशी हो जाएंगे, तो इनका जो खट्टापन है वो भी बढ़िया हमारे नमकीन चावलों में आएगा। तो चलिए सब्जियों को भी हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेते हैं। जब सब्जियां अच्छे से मिक्स हो जाती हैं तब हम इसमें डालेंगे अपने भीगे हुए चावल। और चावलों को भी हम सब्जियों के साथ मिक्स करते हुए आधा से एक मिनट तक इसी तरह से भूनेंगे। थोड़ी सा आपको टाइम लगेगा भूनते भूनते, लेकिन जल्दबाजी नहीं करना, वरना जो फ्लेवर होना चाहिए, जो टेस्ट होना चाहिए अच्छा, वो नहीं आता है आप जल्दबाजी करेंगे तो। इसलिए अच्छे से आप भूनते रहिए इनको। तो हम आधा एक मिनट तक चावलों को भी भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर पानी डालते समय ध्यान रखिए, जितनी क्वांटिटी में आपने चावल लिए थे उसके डेढ़ गुना हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने एक पूरा डाल दिया है, फिर आधा पानी और डाल दिया है भर करके। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है ये कि डेढ़ गुना आप पानी डालिए, इसमें सब कवर हो जाएंगी, सब्जियां भी पक जाएंगी। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक हमें डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मसाला घोलते समय ही नमक हमने ऐड कर दिया था। तो बस ढक्कन को हम बंद कर देते हैं और इसमें हम मीडियम फ्लेम पर दो सीटियां आने देते हैं। डिपेंड करता है आपके कुकर पर कि कितनी सीटियों में आपके चावल जो है पक जाएंगे।
जब तक चावल पक रहे हैं, मैं यहाँ पर आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ, ये आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, दो छोटी छोटी सी मैंने डिब्बियाँ ली हुई हैं। ये डिब्बियाँ नहीं हैं, ये हैं फोल्डिंग ग्लास, जिनको अगर आप खोल देते हैं तो ये ग्लास बन जाते हैं और आप बंद कर देंगे तो ये फिर से डिब्बी बन करके तैयार हो जाती है। तो अगर आपको कहीं ट्रैवल में जाना है या कहीं पिकनिक मनाने जाना है तो आप इसको बहुत ही आसानी से अपने साथ कैरी करके ले जा सकते हैं। इसे आप पॉकेट में भी डाल करके ले जा सकते हैं या बैग में भी डाल सकते हैं। जिनके यहाँ बच्चे हैं छोटे-छोटे से, उनके लिए तो ये बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि बच्चे रास्ते भर परेशान करते हैं, ये पीना है, ये खाना है, तो आप इनको अपने साथ ले जा सकती हैं। बहुत ही अमेजिंग चीज़ है, पूरा सेट आता है दोनों ग्लासेस का। तो अगर आप इन्हें ख़रीदना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पर जाकर के इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर दो सीटी आ चुकी हैं और इसका प्रेशर भी निकल गया है, तो हम इसका ढक्कन खोल लेते हैं। ढक्कन खोलने के बाद यहाँ पर आप क्या करें, स्पैचुला के उल्टे साइड से इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। होता क्या है, आप जो सीधे साइड से अगर मिक्स करते हैं ना तो चावल मैशी मैशी हो जाते हैं, उनका शेप बिगड़ जाता है। तो उल्टे साइड से अच्छे से मिला लें तो इससे सभी जगह सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो जाती हैं। तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। आपने कई बार namkeen chawal बनाए होंगे, एक बार आप मेरे तरीके से बना करके देखिए, आपका मन नहीं भरेगा, बार बार इसको मांग करके खाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैंने कल ही बनाए, पूरा कुकर भर करके मिनटों में ख़त्म हो गया। जब कोई चीज़ अच्छी लगती है तो हमारा मन करता है हम इसे खाते ही जाएं। तो इसी तरह से कुछ आपके साथ होने वाला है। एक बार ये namkeen chawal आप ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बहुत बहुत अच्छे लगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये namkeen chawal की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।